हेलो एवरीवन, मैं नंदिनी सिंह। इस BHU पाठशाला में ऑनलाइन क्लासेस के थ्रू मैं ज्योग्राफी के कुछ इम्पोर्टेंट टर्म्स एंड पॉइंट्स को कवर करने आई हूँ। अपने टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ ज़रूरी बात बताना चाहती हूँ आप लोगों को। सबसे पहली बात ये कि आप हमारे BHU पाठशाला में प्रीमियम कोर्सेज़ को भी ज्वाइन कर सकते हैं और BHU एंट्रेंस के लिए या किसी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी के एंट्रेंस के लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर के थ्रू, और हमारे प्रीमियम कोर्सेज़ को भी ज्वाइन कर सकते हैं। और कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ें होंगी जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगी। और दूसरी चीज़ ये कि मेरा कंटेंट इंग्लिश में है, लेकिन टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, मैं हिंदी और इंग्लिश दोनों में एक्सप्लेन करूँगी। और तीसरी बात ये कि आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है, पूरा लास्ट तक देखना है, क्योंकि मैं लास्ट में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराऊंगी जो बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे और हेल्पफुल रहेंगे हमारे एग्ज़ाम के पर्पज़ के लिए। सो, हम स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। हमारा टॉपिक है इंडिया एंड इट्स लोकेशन। तो लोकेशन का मतलब यहाँ पे इसलिए आ रहा है कि लोकेशन जानना हमें बहुत ज़रूरी होता है किसी भी जगह का। तो इसी तरह इंडिया की भी अपनी एक लोकेशन है जिसके बारे में हम पढ़ेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। हमारा पहला पॉइंट है, सॉरी हमारा पहला टॉपिक क्या कहता है देखते हैं। सबसे पहला हमारा कह रहा है location phenomena related to its और location latitudinal and longitudinal. Location phenomena, यहाँ पे लोकेशन की बात हो रही है कि हम जगह को, जगह मतलब किसी भी लोकेशन को जानने के लिए हमें किन किन चीज़ों की बहुत ज़रूरत होती है, उनसे रिलेटेड चीज़। तो यहाँ पे लैटिट्यूडनल एंड लॉन्गिट्यूडनल लिखा है वर्ड, जिसे आप देख सकते हैं लैटिट्यूडनल एंड लॉन्गिट्यूडनल। तो यहाँ पे लोगों को बहुत कन्फ्यूज़न होता है, खासकर स्टूडेंट्स को, कि लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड क्या होते हैं। सबसे पहले बात करेंगे हम कि ये लॉन्ग लाइंस का मतलब होता है लॉन्गिट्यूड और ये जो लेटी हुई लाइंस का मतलब होता है लैटिट्यूड। ठीक है, तो इसी तरह यहाँ पे पहला पॉइंट है हमारा India is located in northern hemisphere. यहाँ पे ऐसे लिखा है, ये जो लिखा है फर्स्ट पॉइंट हमारा। तो नदर्न हेमिस्फीयर पे यहाँ पे बात होती है, हेमिस्फीयर अगर देखेंगे हमारे अर्थ को आप अगर दो पार्ट में करेंगे तो सबसे पहला पार्ट होगा नॉर्थ, दूसरा होगा साउथ। तो हमारा इंडिया कहाँ पाया जाता है? नदर्न हेमिस्फीयर में। ठीक है, और हमारा दूसरा पॉइंट क्या कहता है कि its latitudinal extent is from eight degree four minute north to thirty seven degree six minute north. तो यहाँ पे नॉर्थ एन इसलिए लिखा है क्योंकि हमारा इंडिया नदर्न हेमिस्फीयर में पाया जाता है। और लैटिट्यूडनल का मतलब मैं बताई ही हूँ आपको कि लैटिट्यूडनल का मतलब होता है लेटी हुई लाइंस। लेटी हुई लाइंस का मतलब होराइजेंटल लाइंस, जैसे ऐसे गई हुई लाइंस जो हैं हमारी। तो इसका एक्सटेंट जो है, ये जो हमारा साउथ मोस्ट एरिया में देखेंगे तो ये eight degree four minute north की बात किया है, thirty seven degree six minute north. तो यहाँ पे हमारा लैटिट्यूडनल यहाँ पे देखेंगे तो thirty seven degree six minute north होगा, ये हमारा एक्सटेंट हुआ है। इट्स थर्ड पॉइंट देखेंगे, its longitudinal extent of the country is from sixty eight degree seven minute east to ninety seven degree twenty five minute east. तो ये हमारा ये इसकी बात किया हुआ है, तो गुजरात से अरुणाचल प्रदेश तक की बात किया है, या आसाम बोल रहे हैं आप तो। तो कहा जाए ईस्ट ई क्यों लिखा है, तो आप जीएसटी एक होगा, सॉरी जीएमटी, जीएमटी की बात यहाँ पे मैं कर रही हूँ, आगे पॉइंट में आएगा। मतलब इसका मतलब होता है ग्रीन विच मेरिडियन टाइम, जिसका मतलब है कि आप अगर वर्ल्ड मतलब मीन्स ग्लोब में देखेंगे तो वहाँ पे इंग्लैंड जो होगा उधर से एक लाइन पास होगा, उसको ज़ीरो डिग्री कहते हैं। ज़ीरो डिग्री जो होता है उसके left hand side western part के कंट्रीज़ पाए जाएंगे और right hand side eastern most part country पाई जाएगी। तो हमारा इंडिया जो है इसका वो ईस्ट साइड में है, तो जिसको हम कह सकते हैं कि इसका लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट जो हो जाता है sixty eight degree seven minute east to ninety seven degree twenty five minute east होगा। और हमारा लास्ट पॉइंट क्या कहता है, the Tropic of Cancer twenty three degree thirty minute north divides the country into almost two equal parts. तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर आप देखेंगे, हालांकि ये होता है हमारे तीन मोस्ट लैटिट्यूडनल, आप ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को लैटिट्यूड बोल सकते हैं। तीन मोस्ट लैटिट्यूड के नाम दिए गए हैं, वो है equator, Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn. Tropic of Capricorn आप जानते हैं कि वो सदर्न मोस्ट पार्ट में पाया जाता है। तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर का मतलब है कि हमारे दो इक्वल पार्ट, क्योंकि ये सेंटर इंडिया को सेंटर से डिवाइड करता है, इस वजह से ये टू इक्वल पार्ट्स में इंडिया को डिवाइड कर रहा है। इसकी degree twenty three degree thirty minute north दी गई हुई है। ठीक है, तो हम नेक्स्ट टॉपिक के बारे में बात करते हैं। अपने कुछ पॉइंट्स हैं जो जानना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे दिया है कि पहला पॉइंट हम अगर देखें तो पहला पॉइंट अगर हम देखें, India is the seventh largest country in terms of area in the world. Area के बेसिस पे अगर हम देखें तो इंडिया हमारा सातवें नंबर पे आता है। सातवें नंबर पे अगर कहेंगे तो इससे पहले भी कोई छः आए होंगे कंट्रीज़। तो सबसे पहला जो है हमारा Russia, Canada, USA, China, Brazil, Australia. ठीक है, इसको रुकू रुकू बाय कह सकते हैं, मतलब शॉर्ट फॉर्म में याद करने के लिए। उसके बाद आता है हमारा इंडिया, मीन्स सातवें नंबर पे, तो इसको आप शॉर्ट फॉर्म में याद कर सकते हैं रुकू बाय नंबरिंग के साथ।
और फिर बात है कि सेकंड पॉइंट अगर हम देखें अपना, the area of India is the 3.28 million square metre. India's total area accounts for about 2.4 percentage of the total geographical area of the world. जो इंडिया है वो हमारा कितने, उसकी लैंड मास कितनी है, 3.28 मिलियन स्क्वायर मीटर में हमारा इंडिया की लैंड मास पाई जाती है। और उसका टोटल जोग्राफिकल एरिया जो है वर्ल्ड में क्या होता है कि पूरे वर्ल्ड वाइड में जो हमारी कंट्री इंडिया है वो 2.4 परसेंटेज में स्थित है, उतने परसेंटेज में पाई जाती है। और थर्ड पॉइंट देखते हैं, हमारा थर्ड पॉइंट है India has a land boundary of about 15,200 kilometre and the total length, ये जो है total length of the coastal line of the main land including Andaman and Nicobar and Lakshadweep is 7,616.6 kilometre. तो इसको समझने के लिए आप नेक्स्ट स्लाइड पे अगर जाएंगे तो मैं इसको बताती हूँ क्या है। यहाँ पे लैंड बाउंड्रीज़ की बात की गई है, तो लैंड बाउंड्रीज़ अगर आप देखेंगे इंडिया की, तो एक मिनट में आपको ये दिखाती हूँ लैंड बाउंड्रीज़ क्या है। लैंड बाउंड्रीज़ अगर देखेंगे इंडिया की, तो ये लैंड बाउंड्रीज़ हमारी है, ये जो लैंड, ये लैंड बाउंड्रीज़ होती हैं हमारी इंडिया की। ये लैंड बाउंड्रीज़ हमारी कितनी है, 15,200 किलोमीटर। और कोस्टल लाइन, ये, ये हमारे मेन लैंड कहलाते हैं, ठीक है। और फिर कोस्टल लाइन की बात की गई है जो कि है ये हमारी कोस्टल लाइन पाई जाती है, गुजरात से लगा है पूरा बे ऑफ बंगाल के साइड ये पूरा जो जाता है, तो ये हमारी कोस्टल लाइंस हुई, जिसके साथ अंडमान एंड निकोबार आइलैंड और लक्षद्वीप भी लेते हैं। तो आप अगर देखेंगे तो लक्षद्वीप जो है हमारा, ये हमारा लक्षद्वीप है, और इधर हमारा जो है ये अंडमान है। अंडमान को आप ऐसे सर्कल कर लीजिए, इधर जो है ये इधर अंडमान एंड निकोबार आइलैंड है, ये लक्षद्वीप है। तो ये साउथ वेस्ट वेस्टर्न पार्ट का हमारा है और ये साउथ ईस्टर्न पार्ट है, जो ये मेन लैंड में इंक्लूड किए जाते हैं, अंडमान निकोबार आइलैंड एंड लक्षद्वीप को। इस टोटल एरिया जो है 7,616.6 किलोमीटर। तो वापस हम अपने स्लाइड पे आते हैं जो है, फिर यहाँ पे बात किया है थर्ड पॉइंट जो है हमारा, जो हमारा थर्ड पॉइंट है, the standard meridian of India 82 degree 30 minute east which passes through Mirzapur in Uttar Pradesh is taken as the standard time for the whole country. हमारे इंडिया में ये जो स्टैंडर्ड मेरिडियन है उसको जो 82 डिग्री 30 मिनट ईस्ट इसलिए लिया गया है, ये स्टैंडर्ड टाइम इसलिए लिया गया है क्योंकि ये सेंटर से होके हमारे पास जात होता है, ठीक है। तो इससे ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से पास करते हुए, मीन्स अगर आप देखेंगे जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है उधर ही से हमारी स्टैंडर्ड मेरिडियन ऑफ लाइन को भी लिया गया है। कुछ कुछ स्टेट इधर से गुजरते हैं, जैसे कि हमारा हुआ गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, एमपी जिसे कहते हैं, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, फिर त्रिपुरा हुआ, मिज़ोरम हुआ, ठीक है। तो यहाँ से होते हुए हमारा जाता है। इधर से हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भी जाता है, सॉरी, तो ये हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जाता है। और स्टैंडर्ड मेरिडियन टाइम जो है हमारा मिर्ज़ापुर से, मतलब ये बीच सेंटर पार्ट से पास करता है, इस वजह से ये लिया गया है। एस आई एस टी हम जनरली इसको कहते हैं। यहाँ पे जैसे मैंने लास्ट पॉइंट में लिखा है Indian standard time I S T is plus five five thirty hours than Greenwich mean time. Greenwich एक कंट्री है और ग्रीनविच एक कंट्री है, जैसा मैंने बताया टू आवर्स का डिफरेंस होता है, जैसे कि गुजरात से और असम के बीच की दूरी जो है दो घंटे का टाइम ट्रैवल होता है, ठीक है। अब हम नेक्स्ट टॉपिक अपना देखेंगे, India central location benefits. India के जो सेंट्रल लोकेशन है, अगर आप ग्लोब में देखेंगे तो इंडिया के जो लोकेशन है और उसके क्या-क्या बेनिफिट्स हैं वो यहाँ हम देखेंगे। सबसे पहला पॉइंट जो है, the Indian land mass has a central location between the East and West Asia. India जो है हमारा वो सेंटर में पाया जाता है। मान लीजिए हमारा ग्लोब है, इधर हमारा जो ये इंडिया ऐसे पाया जाता है, तो ये ईस्ट और वेस्ट एशिया है, मतलब इधर हमारा वेस्ट ईस्ट और बाकी जो और भी कंट्रीज़ इधर जो आती हैं उसके सेंटर में ये पाया जाता है, इसलिए ये बोला central location between East and West Asia, ठीक है। हमारा सेकंड पॉइंट जो है वो ये कहता है कि the trans Indian Ocean route which connect the countries of Europe in the west and the country of Europe in the west and the countries of East Asia provide a strategic central location of India. This helps in international trade. Trans मतलब जो इंडिया जो है हमारा, वो इंडिया जो है उसके, ये इंडिया के नीचे हमारा इंडियन ओशन पाया जाता है। ये जो हमारा डेक्कन प्लेट्यू जो है मतलब तीन समुद्र से घिरा हुआ है, तो इधर ये इंडियन ओशन पाया जाता है, जिससे इसकी कनेक्टिविटी किस किस कंट्रीज से होती है, यूरोप में हुआ वेस्ट से, और कंट्रीज़ ईस्ट एशिया की जैसे ऑस्ट्रेलिया इधर हो गया, सेंट्रल लोकेशन क्योंकि बीच में पाया जाता है हमारा इंडिया, जिससे हमारा इंटरनेशनल ट्रेड हो सकता है। The long coastal land is economically beneficial for India. ये जो हमारी थर्ड पॉइंट क्या कह रही है, लॉन्ग को इसकी कोस्टल लाइन इतनी मतलब इंटरनेशनल ट्रेड की वजह से मतलब इसकी कोस्टल लाइन इतनी लंबी है कि इन इकोनॉमिकली इंडिया को बहुत बेनिफिट मिलता है हमें। फिर उसके बाद कहते हैं फोर्थ पॉइंट कि India is having an eminent position of the Indian Ocean which justify the name of the ocean after it. Indian इतने फ़ायदे के बाद, इतना फ़ायदा इस मतलब इंडियन ओशन ऐसा इंडिया इंडिया को इतना बेनिफिट हुआ है जिसकी वजह से ये नाम जस्टिफाई किया गया है इंडियन ओशन का। India has contributed a lot to the world in form of idea, philosophy like Ramayana, Panchatantra. जैसे कि अगर हम माइग्रेट करते हैं अपनी दूसरी कंट्री से, ये अगर ये पॉइंट अगर देखें हम तो सॉरी ये अगर हम पॉइंट अपना देखें, India has contribute a lot of the world in the form of idea, philosophy. तो यहाँ पे ये बात कह रहा है कि अगर हम यहाँ से माइग्रेट करते हैं दूसरे कंट्री में तो हम अपनी अपने कस्टम, अपने रिलीजन को अपने साथ, अपने कल्चर को साथ ले जाते हैं, तो ये अपने आइडियाज़ को बताते हैं, वहाँ से हमें कुछ सीखने को मिलता है। या तो यहीं पे ये लाइन वही बात कर रही है। फिर हमारा सिक्स्थ पॉइंट है India has twenty eight state and union territory. ये लेटेस्ट अपडेट है कि इंडिया के इंडिया में ट्वेंटी एट स्टेट्स और नाइन यूनियन टेरिटरीज़ हैं। यूनियन टेरिटरीज़ मतलब जो आप यूनियन टेरिटरीज़ का यहाँ मतलब होता है कि सदर्न मोस्ट पॉइंट अगर आप देख सकते हैं इंडियन यूनियन में तो वो है इंदिरा पोर्ट, जो सुनामी दो हज़ार टू थाउजेंड फोर में सुनामी की वजह से वो डूब गया। तो ऐसा लेटेस्ट अपडेट में अगर कोई ऑप्शन में आए तो ट्वेंटी एट स्टेट और नाइन यूनियन टेरिटरीज़ हैं, जिसमें लद्दाख भी ऐड हो गया है। फिर सेवेंथ पॉइंट है हमारा total distance of the country from north जो है कश्मीर, मतलब सॉरी जम्मू कश्मीर यहाँ होगा, साउथ मतलब Kanyakumari is three thousand twen three thousand two hundred fourteen kilometre from west Gujarat to east Arunachal Pradesh in is two thousand nine hundred thirty three kilometre. तो नॉर्थ से कश्मीर से, ऐसे ही कश्मीर से कन्याकुमारी, ये कश्मीर है हमारा जम्मू कश्मीर, यहाँ ये मेरा कन्याकुमारी, ऐसे ये गुजरात है हमारा, और गुजरात से अरुणाचल प्रदेश, ये सारी की डिस्टेंस की बात की है कि कितने किलोमीटर है डिस्टेंस कवर करता है। फिर ये हमारा the Tropic of Cancer passes through the state of Gujarat, Rajasthan, Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Jharkhand, West Bengal, Tripura and Mizoram. जो मैंने बताया कि हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास करता है किन किन स्टेट से, तो ये उसके नाम दिए गए हैं, याद करना बहुत ज़रूरी है, क्वेश्चन में पूछ सकता है।
चलिए नेक्स्ट टॉपिक पे देखते हैं हम अपना इंडियाज़ नेबर। तो यहाँ पे नेबर की बात की गई है तो हमारे पास के पड़ोसी देश किन किन से इंडिया अपने लैंड बाउंड्रीज को लैंड सॉरी लैंड बाउंड्रीज़ को शेयर करता है। तो India shares shared it land boundaries with Pakistan and Afghanistan in the north west. तो नॉर्थ वेस्ट में ये नॉर्थ वेस्ट है हमारा, जो इंडिया की लैंड बाउंड्री है ये पाकिस्तान से शेयर करती है। अफ़गानिस्तान, ये जो स्ट्रेट लाइन यहाँ पे आती है वो अफ़गानिस्तान है नॉर्थ वेस्ट में। फिर ये चाइना तिब्बत है हमारा, फिर नेपाल भूटान नॉर्थ में जाता है, फिर म्यांमार इधर है, फिर इधर बैंग बांग्लादेश है ईस्ट में। फिर यहाँ पे सेकंड पॉइंट है Sri Lanka and Maldives are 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 our two island neighbours. तो श्रीलंका जो है ये श्रीलंका और मालदीव्स, ये Lakshadweep, Lakshadweep to south most, south Lakshadweep के नीचे साउथ मोस्ट हमारा मालदीव्स यहाँ इधर पाया जाता है। फिर यहाँ पे थर्ड पॉइंट हमारा ये कह रहा है Sri Lanka is separated from India by a narrow channel of sea form by a Palk Strait and the Gulf of Mannar. तो यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन होगी जिसको हम पाक स्ट्रेट कहेंगे, और ये गल्फ़, ये छोटा सा ऐसे इधर ऐसे हुआ होगा जो स्टेट गल्फ़ ऑफ मन्नार, मतलब गल्फ़ मतलब तीन स्टेट से अगर जो घिरा हुआ हो उसको गल्फ़ ऑफ मन्नार कहते हैं, गल्फ़ कहते हैं sorry. While Maldives island are situated to the south of the Lakshadweep island. तो जैसा मैंने लक्षद्वीप साउथ मोस्ट में इधर हमारा सॉरी सॉरी इधर हमारा मालदीव्स पाया जाता है। फिर बात है लास्ट पॉइंट में India stand apart from the rest of Asia. तो यहाँ पे ये कहना चाह रहा है कि हिमालयंस रेंज हैं ये हमारे, ठीक है। इधर हमारे स्वाम्पी डेजर्ट लैंड्स पाए जाते हैं, तो इधर नोमैड्स लैंड हो गया। तो इधर से राजस्थान और पंजाब साइड में कुछ इधर से ब्रिटिश के पहले के टाइम से जो मुगल्स एंटर किए थे वो इधर ही साइड से किए थे। तो यहाँ पे कुछ कुछ अपने अपने हिस्टोरिक वॉर हुए हैं। तो यहाँ पे India stand apart from the rest of Asia, तो इसका यहाँ मतलब है कि एशिया में जितनी भी कंट्रीज़ हैं इंडिया का अपना कुछ अपना अलग ही स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक्स है, अपना अलग ही कह सकते हैं कि आ, कुछ कहानी है, अपनी अलग ही हिस्टोरिक चीज़ें हैं इंडिया में बाकी कंट्री में। तो अब बात करेंगे कुछ इम्पॉर्टेंट एमसीक्यूज़ जो बहुत ज़रूरी हैं एग्ज़ाम के लिए। तो सबसे पहला एमसीक्यूज़ है which one of the following is the current sorry which one of the following is the correct latitudinal extent of India's area.
तो option A eight degree forty one minute north और thirty seven degree seven minute north, B eight degree four minute north, thirty five degree six minute north, C eight degree four minute north, thirty seven degree six minute north, D six degree forty five minute north, thirty seven degree six minute north. तो ऑप्शन जो हमारा करेक्ट ऑप्शन है, हमारा करेक्ट ऑप्शन जो है वो डी है, six degree forty five minute north, thirty seven degree six minute north. तो डी हमारा राइट आंसर है। हमारा सेकंड एम सी क्यूज़ है, सॉरी सेकंड क्वेश्चन है, which one of the following country is not larger in area than India? A Australia, B France, C Brazil, D Canada. तो बी हमारा राइट आंसर है फ्रांस। कि कौन सी ऐसी कंट्री है जो इंडिया से नहीं, मतलब एरिया वाइज लार्जर नहीं है, तो फ्रांस है। जैसे कि मैंने बताया छः लार्जेस्ट कंट्री पहले पाए पाए जाते हैं इंडिया में एरिया वाइज। फिर हमारा थर्ड क्वेश्चन है, which of the following country countries India does not share its land boundary. कौन सी ऐसी कंट्री है जैसा मैंने बताया जिससे लैंड बाउंड्रीज अपनी इंडिया नहीं शेयर करती है? तो सबसे पहला ऑप्शन है China, B Afghanistan, C Pakistan, D Tajikistan. तो डी जो है हमारा राइट आंसर है तजाकिस्तान। नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं। Fourth question, which of the following Indian state shares its border with as many as three countries? कौन सा ऐसा स्टेट है इंडियन स्टेट जो अपने बॉर्डर को तीन कंट्रियों से शेयर करता है? पहला ऑप्शन जो है Jammu and Kashmir, B Himachal Pradesh, C Sikkim, D Arunachal Pradesh. तो जम्मू कश्मीर ऑब्वियस सी बात है, जम्मू कश्मीर जो है तीन इंडियन, ऐसा इंडियन स्टेट जो तीन कंट्रीज से शेयर करता है। फिर फिफ्थ पॉइंट, फिफ्थ क्वेश्चन है हमारा, which of the following countries shares the longest and longest land frontier with India? A China, B Bangladesh, C Pakistan, D Myanmar. तो डी जो है बांग्लादेश। लैंड फ्रंटियर जो होता है, आपको मैं बताऊं क्या होता है। लैंड फ्रंटियर का इधर मतलब होता है कि जो एक कंट्री अपनी बॉर्डर को शेयर करती है दूसरे कंट्री के बॉर्डर से, उसको कहते हैं। तो बी राइट आंसर है बांग्लादेश। सिक्स क्वेश्चन है, which of the following longitude is the standard meridian of for India? A sixty nine degree, मतलब क्वेश्चन ये है कि कौन सा लॉन्गिट्यूड, लॉन्गिट्यूड्स जो है, कौन सी ऐसी स्टैंडर्ड मेरिडियन जो हमारा टाइम है I S T India का, कौन सा लॉन्गिट्यूडन, लॉन्गिट्यूडनल डिग्री ली गई है? तो ए ऑप्शन है sixty nine degree thirty minute east, B seventy five degree thirty minute east, C eighty two degree thirty minute east, D ninety minute thirty sorry ninety degree thirty minute east. तो सी हमारा राइट आंसर है, वो है eighty two degree thirty minute east. पहले ही मैंने बताया था एक्सप्लेन करते वक्त। फिर question number seven, which one of the following Indian state state has the largest population. कौन सी ऐसी कंट्री इंडियन, ऐसी कौन सी इंडियन स्टेट है जिस, जिसका लार्जेस्ट पॉपुलेशन साइज़ है, मीन्स जनसंख्या किसकी सबसे ज़्यादा है, कौन सी इंडियन स्टेट की। तो ऑप्शन ए हमारा बांग्लादेश है, बी उत्तर प्रदेश है, सी बिहार है, डी आंध्र प्रदेश है। तो बी जो है हमारा राइट आंसर है वो है उत्तर प्रदेश। फिर question number eight, which one of the following latitudinal extent is relevant for the extent of India's area. कौन सा लैटिट्यूडनल एक्सटेंट रेलेवेंट है, मीन्स असल असली में मीन्स ओरिजिनली पाया जाता है, एक्सटेंड होता है इंडिया, इंडिया के एरिया से, पास थ्रू करता है, रेलेवेंट है, सही है। तो option A eight degree forty one minute north, thirty five degree seven minute north, B eight degree four minute north, thirty seven degree six minute north, C eight degree four minute north, thirty five degree six minute north, D six degree forty five minute north, thirty seven degree six minute north. तो डी हमारा राइट आंसर है वो है six degree forty five minute north, thirty seven degree six minute north, जैसा कि मैंने पहले एक्सप्लेन करते वक्त समझाया। हमारा लास्ट क्वेश्चन है, which one of the following country is larger in area than India. कौन सी ऐसी कंट्री है जो इंडिया में एरिया वाइज ज़्यादा है, लैंड मास में देखा जाए, लैंड मास के थ्रू, इनमें से कौन सी कंट्री है जो ऑप्शंस में दिए गए हैं। A China, sorry A China, B Egypt, C France, D Iran. तो आंसर ए जो है हमारा वो राइट है, चाइना ए। होप कि ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगी एग्ज़ाम पर्पज़ के लिए, एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए। So thank you so much everyone.